जय हिंद साथियों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। हम और आप बातचीत कर रहे थे राजस्थान के इतिहास पर और राजस्थान के इतिहास की उसी श्रृंखला को हम एक बार फिर आज आगे बढ़ाते हैं। और आज हम एक ऐसे शासक के बारे में बात करने वाले हैं जो कि महाराणा प्रताप और महाराणा कुंभा के कहीं हमें समकक्ष नजर आता है। और एक ऐसे शासक के बारे में बात करने वाले हैं जिसने कि अपने मुगल साम्राज्य के सबसे क्रूर शासक यानी कि औरंगजेब के शासक कार्य का हर एक नीति का उन्होंने विरोध किया था और उन्होंने राजस्थान की अक्षुण्णता को बनाए रखने के लिए, राजस्थान की इस धार्मिक परंपरा को बनाए रखने के लिए उन्होंने काफ़ी ज़्यादा प्रयास किया था। और हम देखेंगे कि एक ऐसी महारानी के बारे में या फिर ऐसी एक राजस्थान की वीरांगना स्त्री के बारे में आज हम बात करेंगे जिसे आप हाड़ी रानी के नाम से जानते हैं, जिन्होंने कि अपना सर काट कर दे दिया था अपने पति को निशानी के रूप में। आज के इस वीडियो में हम साथ ही इसके साथ में चारुमती विवाद के बारे में भी बात करेंगे, जिनकी की शादी होने वाली होती है औरंगजेब के साथ में, लेकिन बाद में राज सिंह जो हैं उससे शादी करते हैं। और इन सभी बातों की चर्चाओं के साथ में हम महाराणा राज सिंह की जो कहानी है उसके बारे में देखेंगे और इस उन्होंने किस प्रकार से मुगल मेवाड़ संधि का उल्लंघन करते हुए चित्तौड़गढ़ किले का पुनर्निर्माण करवाया था। इन सभी बातों की आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के अपने इस वीडियो की और चलते हैं अपने व्हाइट बोर्ड की तरफ। आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम देख लेते हैं कि हम लोगों ने पीछे जो बातचीत की थी वो कहाँ तक हमारी बातचीत हो चुकी थी और आगे आज हमें कहाँ से स्टार्ट करना है। तो पीछे के वीडियो में हमने देखा था कि हमने महाराणा जगत सिंह के शासन कार्य तक बातचीत कर ली थी और जगत सिंह के शासन कार्य में हमने देखा था कि जगत सिंह जो हैं वो अपने कार्य में, अपने काल में जो हैं वो एक निर्माण कार्य करवाने के लिए जाने जाते हैं, क्योंकि जगत सिंह ने अपने जो है नोजूबाई का मंदिर बनवाया था, क्योंकि नोजूबाई उनकी धाई माँ थी और उनके कहने पर उनके नाम से एक मंदिर बनवाया था। और जगत सिंह के काल में ही एक मंदिर बनाया गया था जिसे जगदीश मंदिर या जगन्नाथ मंदिर कहते हैं और इसे सपनों में बना हुआ मंदिर भी कहते हैं, जिसके बारे में हमने आप लोगों को पूरी जानकारी पीछे वाले वीडियो में दे दी है। आज हम बात करेंगे महाराणा राज सिंह के बारे में। तो आज हमारी बातचीत शुरू होने वाली है महाराणा राज सिंह के बारे में। तो आप लोग हेडिंग डाल लीजिए सबसे पहले महाराजा या महाराणा राज सिंह, और महाराणा राज सिंह के बारे में आज हम बात करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि महाराणा जो राज सिंह है, इनका जो कार्य है, इनका जो शासन कार्य है वो कब से कब तक रहा था। तो महाराणा राज सिंह का जो शासन कार्य है वो रहा था सोलह सौ बावन ईस्वी से सोलह सौ अस्सी ईस्वी तक। इनका शासन कार्य रहता है सोलह सौ अस्सी ईस्वी तक। और इन्होंने जो है कई सारे ऐसे कार्य किए थे जिनके लिए यह इतिहास में एक महान शासक के रूप में उभर कर सामने आते हैं। अगर मैं बात करूं महाराणा प्रताप और महाराणा कुंभा के समकक्ष अगर कोई शासक हमें देखने को मिलता है, क्योंकि इनके बाद में महाराणा प्रताप के बाद में जैसे कुछ शासक हुए थे तो वो इतने ज़्यादा प्रभावी नहीं थे, लेकिन राज सिंह जो हैं वो एक दबंग टाइप के आदमी थे। राज सिंह का शासन कार्य बहुत ही मेवाड़ रियासत के लिए वैभव का इतिहास रहा था।
क्योंकि राज सिंह जो हैं वहाँ पर अपने एक इन्होंने निर्माण कार्य भी खूब सारे करवाए थे और इन्होंने जो मुगलों की जो नीतियाँ थी उनका इन्होंने खूब खुलकर विरोध किया था। इन्होंने औरंगजेब के जो शासन कार्य, औरंगजेब जो थे उनकी हर एक नीति का इन्होंने लगभग विरोध किया था। तो हम आज के इस वीडियो में जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो सारी बातें आपको पता चलती जाएगी। तो आप सबसे पहले इनकी राजनीतिक उपलब्धियों के बारे में देखते हैं कि इन्होंने क्या कुछ ऐसा काम किया था जिसकी वजह से इनकी राजनीतिक उपलब्धियां हम गिन सकते हैं। तो सबसे पहले हम इनकी उपलब्धियां के बारे में बातचीत करेंगे, वो है राजनीतिक उपलब्धियाँ। राजनीतिक उपलब्धियों में ऐसा मैंने आप लोगों को पहले बताया था मुगल मेवाड़ संधि के बारे में, जो कि 1605 ईस्वी में होती है और मुगलों और जो मेवाड़ के बीच में जो संबंध थे वो शांतिपूर्ण संबंध इस संधि के बाद में हो गए थे। और इस संधि की शर्तों को अगर आप लोगों को जानना है तो आप लोग पीछे के वीडियो देख सकते हैं। लेकिन आप लोगों को मैं आज वो बात बताता हूँ जो कि इस संधि की आज के इस वीडियो में हमारे काम आने वाली है। तो इस संधि में एक बात तय हो गई थी कि अब जो है मुगल और मेवाड़ के जो संबंध हैं वो शांतिपूर्ण संबंध रहेंगे, वो आपस में लड़ेंगे नहीं। तो अब शांति स्थापित हो गई थी। दूसरी ये भी शर्त थी कि चित्तौड़ किले का निर्माण जो है वो अब मेवाड़ वाले शासक नहीं करवा सकते, वो जैसा था यथा स्थिति में अब रहना था, उसका पुनर्निर्माण नहीं करवा सकते थे। इस संधि की ये शर्त थी एक। तो इस संधि की शर्तों के बाद में जब राज सिंह का शासन कार्य आता है तो राज सिंह ने अपने इस किले का निर्माण करवाना शुरू कर दिया था। मेवाड़ की जो ये बात है, ये बात जब मुगलों को पता चलती है, उस टाइम मुगलों के शासक हुआ करते थे शाहजहां। और शाहजहां के जब इनको बात ये पता चलती है कि ये भाई ये मेवाड़ वाले करवा क्या रहे हैं, इन्होंने हमें हमारे साथ में संधि कर रखी है और संधि के तहत हमने ये ढंग से बातचीत की हुई है कि ये जो चित्तौड़ वाले किले का पुनर्निर्माण नहीं करवा सकते, और इन्होंने पुनर्निर्माण करवाना शुरू कर दिया, तो भाई इनको हो क्या गया। तो सीधी सी बात है कि भाई राज सिंह जो हैं वो किस खानदान के व्यक्ति हैं, तो खानदान तो वो है जिसमें सांगा जैसे शासक हुए, जिसमें कुंभा जैसे शासक हुए, जिसमें प्रताप जैसे शासक हुए। तो उन्होंने अपने जीवन में कभी भी शांतिपूर्ण जीवन तो जिया ही नहीं, क्योंकि उनके मतलब ऐसे इनके जो रक्त में खून में जो है एक लड़ाई की भावना थी, क्योंकि ये हर वक्त मुगलों से लड़ते रहते थे। इन्होंने अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए हर वक्त अपने प्राणों का बलिदान देना स्वीकार किया था। तो अब उस वंश में जन्म लेने वाले एक शासक के साथ में अगर आप संधि करके उसे शांत बैठाने का प्रयास कर रहे हो तो वो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि राज सिंह के हाथों में खुजली आने लग जाती थी, क्योंकि इनको युद्ध करना, ये युद्ध के लिए उतावले होते थे, इनके लिए जो है रक्त उबाले मारना लगता था कि हमें कैसे युद्ध करना है। तो इन जब मुगल में मुगल शासक ने इनको ये भेजा कि भाई आप ये क्या करवा रहे हो, तो यहाँ पर जो मुगल शासक हैं उन्होंने एक राजदूत को भेजा था, जिस राजदूत का नाम जिस राजदूत का नाम था चंद्रभान।
चंद्रभान नाम के एक राजदूत को जो है वो यहाँ पर भेजा जाता है। ये राजदूत बनकर आते हैं और यहाँ पर उसमें लिख लीजिए कि चित्तौड़ किले का पुनर्निर्माण, चित्तौड़ किले का पुनर्निर्माण, ये चित्तौड़गढ़ किले का पुनर्निर्माण जब करवाने लग जाते हैं तो इस चंद्रभान को भेजते हैं। चंद्रभान आकर कह रहे हैं कि भाई आप लोग क्या कर रहे हो? ये बोले क्या कर रहे हैं, ये अपने चित्तौड़ के जो किला है इसका पुनर्निर्माण करवा रहे हैं और क्या कह रहे हैं। तो क्या आप लोगों को पता है कि हमारे पहले एक मुगल मेवाड़ संधि भी हुई थी, उसमें आप लोगों ने तय किया था कि हम इस किले का जो है पुनर्निर्माण नहीं करवाएंगे। बोले हाँ पता है। तो फिर आप इसका निर्माण कैसे करवा रहे हो? तो कहा कि भाई करवाएंगे और क्या करेंगे, हम तो करवाएंगे, आपसे जो बनता है वो कर लो। बोले ये क्या आप लोगों को मुगलों को, मुगलों की जो सत्ता है उसको सीधे सीधे चुनौती दे रहे हो? बोले हाँ हाँ वही वही, आप लोगों को जो समझना है वही समझ लो। तो इन्होंने कहा कि भाई आप ऐसा क्यों कर रहे हो? बोले कि आप लोगों को जो करना है वो कर लीजिए, हम तो चित्तौड़ किले का पुनर्निर्माण करवा रहे हैं। तो इसके बाद में जब ये यहाँ पर चित्तौड़ किले का निर्माण नहीं बंद करते हैं तो बाद में यहाँ पर एक सादुल्ला खां के नेतृत्व में एक सेना भेजी जाती है और सादुल्ला खान जब सेना लेकर आते हैं तो उसके बाद में कैसे ही करके ये जो है चित्तौड़गढ़ किले का निर्माण बाद में रोक देते हैं। सादुल्ला खान नाम याद रखिए, ये सादुल्ला खान जो है वो यहाँ पर सेना लेकर आए थे और चंद्रभान जो है वो राजदूत बनकर आए थे पहले समझाने के लिए कि भाई आप ये लोग क्या कर रहे हो। तो इसके बाद में जब ये नहीं मानते हैं तो इनको सेना देकर भेजा जाता है और उसके बाद में चित्तौड़गढ़ किले का निर्माण पुनर्निर्माण जो है वो रोक दिया जाता है। और अब दूसरी तरफ जो मुगल संधि थी, मुगलों के जो राज दरबार थे, मुगलों के राज दरबार में इस टाइम शाहजहां का शासन हुआ करता था और शाहजहां कुछ समय के बाद में पड़ गए थे बीमार। बीमार पड़ने के बाद में उनके जो पुत्र थे, यानी कि उनके जो उत्तराधिकारी थे, उनके उत्तराधिकारियों में एक संघर्ष छिड़ गया था। मतलब एक पहले इन्होंने इन्होंने अफवाह फैला दी थी कि भाई इनके जो पुत्र थे, शाहजहां के चार पुत्र थे, तो शाहजहां के पुत्रों ने अफवाह फैला दी कि भाई पापा मर गए। पापा मर गए ऐसी बात आने के बाद में इनको पता चला कि भाई अगला शासक कौन बनेगा। तो शाहजहां के चार पुत्र थे, जिसमें कि पहले का नाम था औरंगजेब, दारा शिकोह, सुजा और मुराद, चार शासक थे। औरंगजेब जो है वो एक मतलब उत्पाती टाइप का शासक था, वो एक कट्टर शासक था। और दूसरी तरफ जो ये दारा शिकोह है, दारा शिकोह अपनी धार्मिक नीतियों से एक अच्छा भला इंसान था बेचारा। तो यहाँ पर जो है शाहजहां भी ये चाहता था कि अगला शासक जो है वो दारा शिकोह ही बने, औरंगजेब ना बने। तो औरंगजेब इस टाइम जो है वो अपने दक्षिण के अभियानों पर गया हुआ था और दूसरी तरफ जो दारा शिकोह है उसकी यहाँ पर दिल्ली में था और उस दारा शिकोह को जो है राजतिलक करने के लिए बुलाया गया। तो बाद में जब इसका विरोध हुआ। औरंगजेब ने उसको कहा कि भाई, औरंगजेब ने कहा कि भाई मेरे होते हुए ये कैसे शासक बन जाएगा। तो औरंगजेब और दारा शिकोह आपस में लड़ने लग गए। इनके बीच में जो उत्तराधिकार का संघर्ष है मुगल दरबार का, वो मुगल दरबार का उत्तराधिकार संघर्ष यहाँ पर शुरू हो जाता है। मुगलों का उत्तराधिकार जब संघर्ष शुरू होता है तो भाई इधर ये दारा शिकोह जो है वो काफ़ी भला आदमी था और राजस्थान के अधिकांश जो शासक थे उन अधिकांश शासकों ने ये कहा था कि भाई हम मुगलों का जो ये उत्तराधिकार संघर्ष है उसमें हम दारा शिकोह का साथ देते देने वाले हैं, औरंगजेब का साथ नहीं देंगे। तो उसी वक्त औरंगजेब ने यहाँ पर राज सिंह के पास में एक लेटर लिख के भेजा था या फिर कोई मिस कॉल वगैरह किया था या कोई टेक्स्ट मैसेज छोड़ा था। उसी टाइम औरंगजेब ने जब मैसेज किया तो ये राज सिंह भी अपने ऑनलाइन ही थे, इन्होंने तुरंत रिप्लाई किया और उन्होंने औरंगजेब ने कहा था कि भाई आप किसकी तरफ हो, क्योंकि राजस्थान के अधिकांश जो शासक थे वो अब इसके साथ में जा चुके हैं, इनके बड़े भाई यानी कि दारा शिकोह के साथ में। तो यहाँ पर राज सिंह से पूछा गया तो राज सिंह ने कहा कि मैं ना तो आपके साथ में हूँ और ना ही जो है वो दारा शिकोह के साथ में हूँ। इन्होंने एक तरह से मौन समर्थन दे दिया था औरंगजेब का, क्योंकि यहाँ पर सीधा सा मतलब ये होता कि अगर औरंगजेब का साथ, अगर ये दारा शिकोह के साथ देते तो यहाँ पर एक संभावना बन सकती थी कि दारा शिकोह इस युद्ध में जीत जाए, क्योंकि मुगल, ये जो मेवाड़ रियासत थी, मेवाड़ रियासत काफ़ी ज़्यादा एक समृद्ध रियासत थी, उसकी एक बड़ी रियासत थी, काफ़ी एक शक्तिशाली रियासत थी। तो अगर वो रियासत किसी के साथ में जाती है तो वहाँ पर संभावना बन सकते हैं कि वो शासक जीत जाए। तो यहाँ पर जैसे ही औरंगजेब को ये पता चला कि भाई राज सिंह, वो राज सिंह जो है वो ना तो दारा शिकोह के साथ में और ना मेरे साथ में, यानी कि वो अपना चुप रहने वाले हैं। तो इसके बाद में औरंगजेब ने thank you भेजा, भाई thank you, आप अगर मेरे साथ में नहीं आ रहे हो तो कोई बात नहीं, आप मेरे भैया के साथ में यानी कि मेरे विरोध में भी नहीं जा रहे हो तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा औरंगजेब को ऐसा सिर्फ मौका एक ही बार मिला था thank you बोलने का। उसके बाद में तो औरंगजेब जो नीति लाता उसका खुल के विरोध करते थे राज सिंह, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि राज सिंह जो हैं वो हर एक बात पर इस जो औरंगजेब के हैं, औरंगजेब जब शासक बन जाता है तो औरंगजेब जो नीति लागू करता है उसका विरोध करते हैं। आपको जजिया की बात पता होगी, बताऊंगा, और मैं आपको बताऊंगा कि मंदिर की ओर मंदिर तुड़वाने की जो बात है वो राज, ये जो औरंगजेब हैं, औरंगजेब के शासन कार्य में काफ़ी ज़्यादा मंदिर भी तुड़वाए गए थे और राजकुमारी जो हिंदू राजकुमारियाँ हुआ करती थी उनका विवाह की जो बात है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ये जो जजिया कर है, औरंगजेब ने जजिया कर लगा दिया था, जो कि ऑलमोस्ट मुस्लिम शासक लगाया ही करते थे। ये जजिया एक धार्मिक कर हुआ करता था जो कि गैर मुसलमान शासक, गैर मुसलमान जो भी लोग हुआ करते थे उस पर लगाया करते थे। और अकबर ने एक बार जजिया कर को बंद कर दिया था। ये जो जजिया कर है, इस जजिया कर को लगाया था, ये लगाया गया था सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में। तो जजिया कर जब लगाते हैं, औरंगजेब कहता है कि भाई आप लोगों को जजिया देना पड़ेगा, तो राज सिंह कहता है कि अगर हिम्मत है ना तो मेवाड़ से वसूल के बता दे। इन्होंने मतलब राज सिंह की हर एक, राज सिंह ने हर एक बात का विरोध किया था। ये तो मतलब उससे यही चाहते थे कि वो कब युद्ध के लिए आए, मतलब इनको तो युद्ध के लिए उतावले हो रहे थे। तो इन्होंने जजिया कर का विरोध किया। अकबर ने एक बार जजिया कर बंद कर दिया था। ये मंदिर जो है, ये जो कर है वो अधिकांश मुस्लिम शासक जो हैं वो हिंदुओं पर लगाया करते थे। और औरंगजेब की एक नीति रही थी कि ये मंदिर तुड़वाता था बहुत ज़्यादा, मतलब हिंदुओं के जितने भी मंदिर हुआ करते थे तो उन मंदिरों को जो है वो तोड़ देता था। ये मंदिर तोड़ने का मतलब ऐसा था कि इस्लाम धर्म में है जो मूर्ति पूजा नहीं होती, लेकिन हमारे हिंदू धर्म में जो है वो मूर्ति पूजा होती है। तो मूर्ति पूजा मंदिरों को सीधे ऐसे नहीं कि सारी मंदिरों को ध्वस्त कर दिया एकदम रोलर चढ़ा के, वैसा नहीं होता था। इनकी मूर्तियां जो होती थी उन मूर्तियों को तोड़ देते थे। तो मूर्तियों को तोड़ने के बाद में वहां पर सीधी सी बात है कि भाई वहां पर पूजा पाठ नहीं होंगे तो वो मंदिर वैसे ही बंद हो जाएगा, तो इसलिए मंदिरों को तोड़वा देते थे। तो इसी टाइम राज सिंह थे इधर, तो राज सिंह ने तो खुली घोषणा कर रखी थी कि मतलब जिस किसी शासक को यहाँ पर औरंगजेब जो है वो अगर मंदिर को तुड़वाता है तो मंदिर तुड़वाने की जो बात है उस मतलब जो कोई शासक अगर इसके दरबार में या फिर उसके शासन मतलब क्षेत्र में अगर किसी का मंदिर तोड़ा जा रहा है और उस शासक से पार नहीं पड़ रही है कि भाई हमसे तो संभलेगा नहीं और यह मंदिर जो है किसी भी तरह से बचाना है, तो अगर उनसे ये बात समझ में नहीं आ रही है उनके या फिर औरंगजेब के सामने वो अच्छी तरीके से अपनी विरोध नहीं कर सकते, तो इन्होंने तो खुली घोषणा कर कर रखी थी कि वो हमारे पास में आए, हम उसकी पूरी तरीके से सहायता करेंगे, उसको पूरी तरीके से प्रोडक्शन देंगे। तो ये जो है मंदिर तुड़वाने का विरोध इन्होंने किया था। और एक मैं आपको बताता हूँ कि राज सिंह के शासन, ये जो औरंगजेब थे या फिर मुस्लिम जो शासक हुआ करते थे, उन्होंने जो है हिंदू राजकुमारी या फिर राजपूत जो राजकुमारियां हुआ करती थी उनके साथ में विवाह किया करते थे। तो औरंगजेब ने भी विवाह किया, औरंगजेब ने भी कई सारी राजपूत राजकुमारियों के साथ में विवाह किया। तो ये जो और राजपूत राजकुमारियों के साथ में विवाह करते थे, तो यहाँ पर राज सिंह ने भी खुली घोषणा कर रखी थी कि जो राजकुमारी औरंगजेब से विवाह नहीं करना चाहती वो खुले तौर पर उसका मना कर सकती हैं, वो सीधे मुझे बस एक मैसेज कर देना, मैं संभाल लूंगा वो राजकुमारी को, मैं विवाह उसका जो है वो किसी भी हालत में औरंगजेब के साथ में नहीं होने दूंगा। जब तक मैं जिंदा हूँ राज सिंह, तब तक मैं किसी भी मुस्लिम स्त्री, मुस्लिम शासक के साथ में जो स्त्री नहीं चाहती है उसका विवाह नहीं होने दूंगा। तो ये खुली घोषणा कर रखी थी। और इसी में एक जो विवाद है वो आता है और काफ़ी इंटरेस्टिंग किस्सा भी है, वो आप लोगों को मैं बताता हूँ।
हमारे बात है एक सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी की, तो एक किशनगढ़ रियासत हुआ करती थी और किशनगढ़ में भी रूपनगढ़ एक जगह थी। किशनगढ़ में रूपनगढ़ एक जगह थी और यहाँ की एक राजकुमारी थी रूपनगढ़, रूपनगढ़ की एक राजकुमारी थी जिसका नाम था चारुमती। रूपनगढ़ की राजकुमारी थी चारुमती। ये जो चारुमती है, एक दिन ये जो राजकुमारी है चारुमती, वो अपने राजमहल में बैठी थी और तभी एक मतलब बूढ़ी सी स्त्री आती है और वो बूढ़ी सी स्त्री क्या है कि पोस्टर बेच रही थी, यानी कि अपने जो पेंटिंग्स वगैरह होती है ना, चित्रकारी, वो चित्रकारी बेचती हुई उसके महल से गुजर रही थी, यानी कि उसके पास से जा रही थी और आवाज़ लगा रही थी कि भाई चित्र ले लो, पेंटिंग्स ले लो, भगवान की मूर्तियां हैं, फलाना की मूर्तियां वगैरह वगैरह, ये मूर्तियां बेच रही थी। तो उसी टाइम इस चारुमती को भी ये मूर्तियां देने, मतलब जो पोस्टर हैं वो पोस्टर देने के लिए बुढ़िया जाती हैं। बुढ़िया जब पोस्टर देने के लिए जाती हैं तो भाई राजकुमारी थी, राजकुमारी ने कहा कि भाई दिखाओ पेंटिंग्स, आपके पास में कौन कौन सी पेंटिंग्स हैं। तो इन्होंने खूब सारी पेंटिंग्स दिखाई और ये जो बुढ़िया थी, ये जो महिला थी, ये महिला आई थी दिल्ली से और इन्होंने कहा कि भाई पेंटिंग्स दिखाओ। तो इन्होंने पेंटिंग जब दिखाई तो इन्होंने कहा कि भाई आप लोगों को कौन सी पेंटिंग लेनी है। तो इन्होंने कहा कि भाई भगवान कृष्ण जी की दे दो, अपने राम जी हुए उनकी दे दो, और शंकर भगवान की दे दो, और शिव पार्वती की साथ वाली दे दो, और राधा और कृष्ण की कपल वाली दे दो, और वो वाली इन्होंने खूब सारी पेंटिंग्स ऐसे खरीदी। और अपने जो महाराणा प्रताप हुए हैं, सांगा जी हुए हैं और काफ़ी सारे शासकों, पृथ्वीराज चौहान के बारे में इन्होंने काफ़ी सारी पेंटिंग्स खरीद ली थी। इसके बाद में इन्होंने एक और पेंटिंग दिखाई। ये जो दिल्ली से महिला आई थी, उस दिल्ली से आने वाली महिला ने एक पेंटिंग दिखाई जिसका जो है वो पेंटिंग थी औरंगजेब की। इन्होंने कहा कि भाई ये देखो खूब सा, एक शानदार सी पिक्चर है और आप लोगों को ये पिक्चर लेनी चाहिए। राजकुमारी से कहा कि ये जो पिक्चर है ये मैं दिल्ली से लाई हूँ। और राजकुमारी से कहा, इस जो महिला थी उस महिला ने कहा कि ये जो पिक्चर है ये मैं लेकर आई हूँ दिल्ली से और ये जो है वो काफ़ी खूबसूरत पिक्चर है। राजकुमारी देख के बोली कि ये किसकी पिक्चर है? बोले आप इसे नहीं जानती? बोले नहीं जानती। बोले इन्हें नहीं जानती? बोले नहीं जानती तो इसमें अचंभे की क्या बात है। तो इन्होंने कहा कि ये जो है हमारे दिल्ली के सुल्तान औरंगजेब के शासक औरंगजेब जो है उनकी पेंटिंग है। उन्होंने कहा अच्छा वो, अच्छा वो, बोले मैं तो नहीं जानती कि अरे वो हमारे शहंशाह हिंद वगैरह वगैरह करके इसने काफ़ी सारी तारीफ करके बताई कि वो उस औरंगजेब की पिक्चर है। तो इन्होंने कहा कि अच्छा अच्छा ये है क्या। तो इन्होंने कहा भाई रखो आप एक बार। तो चारुमती ने अपनी सारी जो सहेलियां थी उन सहेलियों को बुलाया कि आओ रे इधर आओ, सारी इधर आओ। आ, बोले क्या कि इन्होंने कहा कि ये जो पेंटिंग है, इस चिट ये पेंटिंग जो है ना ये हमारे दिल्ली के सुल्तान की है। तो बोले क्या करा? बोले इन्होंने कहा कि सारी की सारी अपनी जूतियां निकालो, जूतियां निकाल के सारी की सारी औरंगजेब की जो पेंटिंग है उस पेंटिंग के ऊपर मारो।
ऐसा काम किया था चारुमती ने, ठीक है। जब चारुमती ने जब सारी की सारी पेंटिंग, जूतियां जो सारी की सारी उसके ऊपर मारी, पूरी एकदम पेंटिंग को चकनाचूर कर दी। आज की तरह ऐसे थोड़ी है कि ऊपर प्लास्टिक सी वो प्लास्टिक की हल्की हल्की परत चढ़ी हो और फिर उसमें चाहे धो दे तो धो दो ताई तो भी वो खराब नहीं होती, ऐसी पिक्चर नहीं थी। वो अपने हाथों से बनाई हुई, कच्चे रंगों के बनाई हुई थी, ऊपर सारी जूतियां मारी तो वो खराब हो गई, और वो कागज भी उसी टाइप का हुआ करता था। और इन्होंने एकदम चिथड़े चिथड़े कर दिए, एकदम टोटे टोटे कर दिए उस पेंटिंग के। उस पेंटिंग को टोटे टोटे करने के बाद में उस महिला को कहा, जा दे देना अपने औरंगजेब को, कह देना और कुछ करे तो कर लेना। यह महिला गई जाकर दिल्ली में और उस औरंगजेब को बताया कि भाई ये जो रू अपने किशनगढ़ वाली राजकुमारी है चारुमती, उसने ऐसा सा आपके चित्र के साथ में किया और बहुत बुरा किया। और ये भाई अपने कोई भी जाकर दूसरे किसी को बात बताते हैं तो दो चार अपनी तरफ से मिला के लूण मिर्च लगा के मसाला लगा के एकदम बात को टकोटक करके ही देते हैं। तो इन्होंने कहा कि भाई क्या, औरंगजेब ने कहा अच्छा ऐसी बात, किशनगढ़ वालों की इतनी हिम्मत की मेरी पेंटिंग को तोड़ दे। तो इन्होंने किशनगढ़ वालों के पास में मैसेज भिजवाया औरंगजेब ने, कहा कि भाई किशनगढ़ वालों मैं आ रहा हूँ और आपकी जो राजकुमारी है चारुमती उसके साथ में मैं विवाह करने वाला हूँ। किशनगढ़ वालों की बेचारों की इतनी कहाँ हिम्मत कि औरंगजेब जैसे शासक से वो लड़ सके। तो उन्होंने कहा कि हाँ भाई आप आइए, हमारी राजकुमारी तैयार है, उसके साथ में आपका विवाह कर देंगे, आए उससे पहले बता देना, हमारे कुछ गुलाब जामुन वगैरह कुछ जैसे भी बनाने हैं वो बना लेंगे, आप लोगों को जिमाना भी होगा, आप रात लेके आएंगे, आपकी खातिरदारी भी करनी होगी। तो इन्होंने कहा हाँ भाई भेज देंगे। और ये बात जब चारुमती को पता चलती है, चारुमती भी कहती हैं कि आप लोग पिताजी मैंने सुना है कि आप मेरा विवाह करने वाले हो। तो इन्होंने कहा कि हाँ करने वाले हैं, तो उसमें कौन सी बड़ी बात है। बोले किसके साथ में? क्या औरंगजेब के साथ में। बोले आप लोगों ने मुझसे पूछा तक नहीं और औरंगजेब के साथ में आप मेरा विवाह करने वाले हो, ऐसी कैसी बात हो गई। तो इन्होंने कहा कि तूने कौन सा पूछा था जब वो औरंगजेब की पिक्चर फाड़ी थी। बोले तो वो तो मैं तो विवाह नहीं करने वाली हूँ। चारुमती ने कहा कि मैं उस औरंगजेब के साथ में विवाह नहीं करूंगी। इनके भाइयों ने, इनके बापू ने, सारों ने समझाया कि ऐसा मत कर, औरंगजेब एक शक्तिशाली शासक हैं, हम उसे किसी भी तरीके से टक्कर नहीं ले सकते, ना तो सैन्य बल से ले सकते हैं ना ही धन बल से ले सकते हैं, इसलिए तुझे जनता की रक्षा के लिए प्रजा के हित में विवाह करना ही होगा। तो इन्होंने कहा भाई नहीं करूंगी मैं तो कुछ भी हालत में, किसी भी हालत में विवाह नहीं करूंगी। तो उसी वक्त जो रूप ये चारुमती हैं, चारुमती को एक वो बात याद आ जाती है कि हमारे जो राज सिंह हैं, उन राज सिंह ने एक खुली घोषणा कर रखी है कि जिस भी राजकुमारी को अगर विवाह ना करना हो मुगलों के साथ में तो वो खुले तौर पर मुझको मैसेज कर दे। तो चारुमती ने सीधा फोन उठाया और कर दिया मैसेज, ठोक दिया राज सिंह को। राज सिंह ने जैसे ही मैसेज पढ़ा और उन्होंने देखते ही हाय हक्के बक्के रह गए कि चारुमती का मैसेज है, क्योंकि राज सिंह के पास में से मैसेज आते रहते थे, उन्होंने घोषणा कर रखी थी तो और खूब सारी राजकुमारियां उनको मैसेज करती रहती थी कि हमारी रक्षा कीजिए। तो चारुमती ने इनको मैसेज किया। जैसे ही चारुमती ने मैसेज किया, राज सिंह ने तुरंत रिप्लाई किया, मतलब एक सेकंड का ही वक्त नहीं लिया। इन्होंने कहा कि आप तो बस तैयार रहिए, मैं आपको किसी भी तरीके से औरंगजेब के साथ में विवाह नहीं करने दूंगा, मैं आपको बचा ही लूंगा। तो जब इनको पता चला कि भाई औरंगजेब के साथ में, औरंगजेब के साथ में ये विवाह नहीं करने वाले हैं, और औरंगजेब को भी ये बात पता चल गई थी कि राज सिंह जो है वो वहां जाकर विवाह करने वाला है। तो भाई औरंगजेब ने कहा कि भाई आप ऐसा क्यों कर रहे हो, मेरे बीच में क्यों आ रहे हो, मुझे विवाह करने दीजिए। और इससे पहले का एक किस्सा है आपको, ये जो रूपनगढ़ है एक रूपनगर तहसील हुआ करती थी, वहां पर जो है एक राजकुमारी थी जिसका नाम था चंचल कुंवरी। उसके साथ में कुछ ऐसा ही घटना था कि चंचल कुंवरी का विवाह तय हुआ था पहले औरंगजेब के साथ में, राज सिंह जाके पहले भगा के लेके आए गए, राज सिंह ने पहले ही उसके साथ में विवाह कर लिया था। तो अब औरंगजेब इस बार कह रहे हैं कि भाई तू क्यों बीच में पंगे ले रहे हैं, तूने चंचल कुंवरी से विवाह किया, मैंने तेरे को कुछ नहीं कहा, इस बार मुझे विवाह करने दे भाई। ये कह रहा नहीं, इस बार तो मैं ही पक्का मैं ही विवाह करूंगा। राज सिंह कह रहे हैं कि मैं ही विवाह करूंगा और किसी को नहीं करने दूंगा। तो फिर औरंगजेब ने कहा कि फिर युद्ध के लिए तैयार रहना। राज सिंह कह रहे हैं कि युद्ध के लिए तो मर रहे हैं, कब से युद्ध को ही तो उतावले हो रहे हैं, तू आ तो सही, मैं तो विवाह करूंगा। तो इसके बाद में जब यह चारुमती की जो बात होती है, चारुमती से विवाह करने के लिए अपने राज सिंह एकदम दुल्हे के वेश में तैयार होकर जाते हैं। और विवाह करने के लिए जब जाते हैं तो इनको पता था कि भाई औरंगजेब की सेना उनको रोकने के लिए जरूर आएगी। तो इनको जब ये बात पता थी तो ये भी अपनी सेना को तैयार कर रहे थे। और इन्होंने राज सिंह ने अपने जो सामंत वगैरह थे उन सामंतों से कहा कि भाई तैयार रहिए युद्ध करने के लिए। बोले सामंतों ने कहा कि हम कब डटे थे युद्ध करने के लिए, तो उतावले हम भी, हमने तो आपकी पुरखों से सेवा कर रखी है, हम कब कब आपको मना किया था युद्ध करने के लिए, हम तैयार हैं। तो आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था कि युद्ध का जो आगे वाला भाग होता है उसे हरावल दस्ता कहते हैं। और हरावल दस्ते में शामिल होने के लिए आप लोगों को पता है कि ये जो अधिकार था ये सलुम्बर के जो चुंडावत हुआ करते थे उनके पास में था। सलुम्बर एक जगह है और सलुम्बर के जो चुंडावत हुआ करते थे उन चुंडावतों को ये जो अधिकार है ये था कि वो युद्ध में सबसे आगे जो हैं वो शत्रु सेना से भिड़ेंगे। और इस वक्त जो चुंडावत थे, सलुम्बर के जो सरदार थे, उनका नाम था रतन सिंह चुंडावत। रतन सिंह चुंडावत के पास में मैसेज भेजा गया टणिंग से। रतन सिंह को पता चला कि भाई अपने ये राज सिंह जा रहे हैं शादी करने के लिए और मुझे बुलाया है युद्ध में शामिल होने के लिए। तो राज सिंह का जब निमंत्रण देखा इन्होंने चुंडावत ने, रतन सिंह चुंडावत ने, तो एक यहाँ पर बात यह है कि रतन सिंह की भी उसी दिन शादी हुई थी, उसी दिन रतन सिंह शादी करके आए थे और जिस दिन इनकी जो दूसरे दिन इनकी शादी होने वाली थी राज सिंह की, रतन सिंह चुंडावत बेचारे शादी करके आए थे, शादी के दूसरे दिन युद्ध पर निमंत्रण आ जाए तो थोड़े परेशान से नजर आ रहे थे। वो कह रहे थे कि भाई क्या करें, हम तो नहीं जाने वाले हैं। आ, तब इनकी रानी जो है उन इनकी जो इनका जो विवाह हुआ था रतन सिंह चुंडावत का, वो एक रानी जिसका नाम आप काफ़ी इतिहास में प्रचलित नाम है, काफ़ी जाना माना नाम है, उनका नाम हुआ था सहल कंवर के साथ में। ये हाड़ी रानी थी सहल कंवर के साथ में। ये जो सहल कंवर है, हाड़ा हाड़ाओं की राजकुमारी थी सहल कंवर, और जिसे आप हाड़ी रानी के नाम से भी इतिहास में जानते हैं, वह यही सहल कंवर हैं। और इस सहल कंवर से इन्होंने विवाह कर रखा था, तो इन्होंने कहा कि भाई मैं नहीं जाने वाली, मैं नहीं जाने वाला, वो अभी तो विवाह करके आया हूँ। तब इनकी रानी ने समझाया कि भाई आप लोग क्यों नहीं जाना चाहते हो, आपका जो हरावल दस्ता है वो आपके पुरखों का एक इतिहास चला आ रहा है कि आप लोग हरावल दस्ते में लड़ते हो, और अगर आप लोग आज नहीं गए, आज अगर आप इस युद्ध में नहीं गए तो आपकी आने वाली जो पीढ़ियां हैं वो आपको धिक्कारेगी कि हमारे एक ऐसे पूर्वज हुए थे जिन्होंने कभी अपनी जान पर खेलकर इस हरावल दस्ते को प्राप्त किया था, और आज एक ऐसे व्यक्ति आए हैं जो कि इस हरावल दस्ते को त्यागने के लिए तैयार बैठे हैं। तो इन्होंने कहा कि भाई तू समझ नहीं रही है सहल कंवर, हमारे ये जो राजा जी हैं राज सिंह, ये हर रोज शादियां करने के लिए जाते हैं, रोज लड़ते हैं, रोज कटते हैं, रोज मरते हैं, लेकिन आज तो शादी करके आया हूँ, आज तो मत जाने को कहे। तब इन्होंने सोचा कि भाई, इन्होंने खूब समझाया इनको, भाई रतन सिंह हाड़ी रानी ने समझाने के बाद में रतन सिंह किसी तरह जाने के लिए तैयार हुए कि भाई चल अपन जाते हैं, आज जाके ही आएंगे युद्ध में। तो इस युद्ध में जब जाने के लिए राज सिंह तैयार हो रहे थे, तो जैसे वो बॉर्डर फिल्म वाला आपने सीन देखा होगा कि सुनील शेट्टी जब घर पे जाते हैं और घर पे जाने के बाद में दूसरी तरफ से मैसेज आता है कि आप लोगों को चलना चलना होगा, तो सुनील शेट्टी जब जा रहे होते हैं तो वो गाना चल रहा होता है, ए जा ए लम्हो जरा ठहरो मैं भी तो चलता हूँ। इसी प्रकार की कुछ सिचुएशन यहाँ पर हमारे राज सिंह के साथ में हुई थी, क्योंकि इनका विवाह हुआ था और इनको जाना था युद्ध में। युद्ध में जब जाने के लिए जा रहे थे राज सिंह इधर घोड़े पर बैठ के एकदम अपनी कटार वटार लेके तलवार वगैरह एकदम अस्त्र शस्त्र से सुसज्जित होकर निकल रहे थे युद्ध के लिए। जैसे ही युद्ध के लिए निकल रहे थे तो उनको ऊपर से झरोके से रानी एक बार फिर दिख गई, तो इनका मन फिर से विचलित हुआ कि भाई युद्ध पर जा रहे हैं रानी साहिबा को छोड़ के। तो इन्होंने अपने पास में एक सैनिक बुलाया था, इन्होंने एक सैनिक बुलाया और कहा कि भाई तू रानी जी से जाके कुछ निशानी लेके आ, उनकी मतलब कुछ निशानी लेके आ जिससे कि राम जी के राम जी ने जो निशानी भेजी थी हनुमान जी के साथ में अपनी वो अंगूठी वगैरह, वैसी वैसी इन्होंने कहा था कि तू अपनी रानी के पास में जा और कुछ निशानी लेके आ जिससे कि मैं युद्ध में उनको देखता रहूं और युद्ध कर सकूं। तो एक जब सैनिक गया उनके रानी के पास में, सहल कंवर के पास में, तो सहल कंवर के पास में जाने के बाद में इन्होंने कहा कि भाई हमारे जो राजा हैं वो सामंत जो हैं वो अभी आपसे कुछ निशानी मांग रहे हैं। तब इस हाड़ी रानी सहल कंवर ने सोचा, इसके मन की जो भावना है वो बढ़ी, इसने अपने वीरत्व का प्रदर्शन करते हुए उन्होंने सोचा कि मेरी बुआ, इनकी एक बुआ थी जिसके बारे में हम मारवाड़ रियासत पढ़ेंगे तब देखेंगे, इनकी बुआ का नाम था जसमा दे हाड़ा, वो भी हाड़ा ही थी क्योंकि इनकी बुआ होगी तो हाड़ा ही होगी। और जसमा दे हाड़ा जो थी उनका विवाह हुआ था मारवाड़ रियासत में जसवंत सिंह के साथ में। और जसवंत सिंह एक बार युद्ध हार के आ गए थे। युद्ध हार के जब जसवंत सिंह वापस आए थे और किले में जब प्रवेश कर रहे थे तो अंदर से जसमा दे हाड़ा ने दरवाजे बंद कर लिए थे और कहा था कि ऐसा पति होने से क्या फायदा जो कि युद्ध में हार के आ जाए और वापस भाग के किले में प्रवेश करे। ऐसे निर्लज और ऐसे कायर पति से तो अच्छा है कि पति हो ही ना। तो मैं उस हाड़ा, उस बुआ की भतीजी हूं और आज मेरी वजह से अगर पति मेरा युद्ध में नहीं जा पा रहा है तो धिक्कार है मेरे ऐसे जीने पर। रानी ने उठाई कटार, रानी ने उठाया तलवार और धट से अपनी तलवार से अपनी गर्दन को काट लिया और गर्दन को काट कर एक थाली में सजा कर राणा रतन सिंह के लिए भेज दिया था, ये लीजिए आप मेरी निशानी। इन्होंने अपने बलिदान दे दिया था ताकि युद्ध भूमि में उसका पति जो है वो शौर्य का प्रदर्शन अच्छे से कर सके। ऐसी वीरांगनाएं हुई हैं अपने राजस्थान में, ऐसी वीरांगनाओं के बारे में पढ़ना चाहिए। तो ये जो सहल कंवर हैं उन्होंने अपना जो सर काट कर जैसे ही रतन सिंह के पास में भेजे तो रतन सिंह भी हक्के बक्के रह गए। उन्होंने कहा कि ये यार क्या हो गया मेरे से, आज मैं अपनी इतनी सी विलासिता के लिए अपने पुरखों की जो रीत चली आ रही थी उस पुरखों की रीत को गवा बैठता, उस पुरखों की जो, जो शान है उस शान को गवा बैठता। इसलिए रतन सिंह अब पूरी तरीके से युद्ध में उतारू हो जाते हैं। बोल ऐसा भी बताया जाता है कि ये जो रानी की जो गर्दन थी, कटी हुई गर्दन, उसके गर्दन के बालों को रतन सिंह ने अपने गले में बांध लिया था और युद्ध भूमि में कूद पड़े थे। और उसके बाद में जो इन्होंने प्रदर्शन किया वो प्रदर्शन देखने लायक था। उन्होंने रतन राज सिंह ने कहा था कि आप लोग, मैं जब तक विवाह करके ना आ जाऊं तब तक आप औरंगजेब की सेना को कैसे ही करके अजमेर तक रोक के रखना, और उसके बाद में जब मैं विवाह करके आ जाऊंगा तो उसके बाद में मैं संभाल लूंगा सब। तो इन्होंने राज सिंह ने, राज सिंह की जो सेना थी जिसका नेतृत्व अभी रतन सिंह कर रहे हैं, रतन सिंह अजमेर से एक फिट आगे बढ़ने नहीं दिया, औरंगजेब की सेना को पूरी तरीके से वहां पर रोक दिया था, क्योंकि अब तो ये एकदम खूंखार तरीके से लड़ रहा था, एकदम खूंखार तरीके से लड़ा था और इसने सेना को भाटे मार मार के, यानी कि पत्थर मार मार के पीछे भगा दिया था औरंगजेब की सेना को। ऐसी हमारी रानी सहल कंवर थी और इसे आप हाड़ी रानी के नाम से जानते हैं। और आज इस हाड़ी रानी को जो है सम्मान देने के लिए हमारी राजस्थान की जो पुलिस, RAJASTHAN POLICE की जो महिला बटालियन होती है उस बटालियन को हाड़ी रानी बटालियन के नाम से भी जानते हैं। और इस जो घटना के बाद में एक दोहा, यानी कि जब रानी, यानी कि जब ये जो रानी है सहल कंवर, सहल कंवर ने अपनी जो गर्दन को काट कर रतन सिंह को भेंट कर दिया था, इसी बात को मद्देनजर रखते हुए राजस्थान के एक बहुत ही अच्छे कवि ने एक कविता लिखी थी और आप लोगों को वो कविता भी शायद कभी सुनने को मिली हो, अगर नहीं तो आप लोग जरूर सुनिएगा। वो कविता कुछ इस प्रकार के हैं, इस प्रकार से हैं कि चुंडावत मांगी सेनानी और शीश काट दियो छतरानी। यानी कि चुंडावत जो रतन सिंह चुंडावत हैं, उन्होंने एक निशानी मांगी थी और उसके लिए छतरानी ने जो है अपना शीश काट कर एक निशानी के तौर पर उनको भेजी थी। और इन्हीं के नाम पर एक हमारे कवि हुए हैं जिनका नाम है मेघराज मुकुंद। मेघराज मुकुल ये जो कवि हैं, इन्होंने एक कविता की भी रचना की है जिसका नाम है, यानी कि टाइटल है सेनानी। सेनानी, सेनानी, सेनानी या सेनानी भी है ना, सेनानी। अपने राजस्थान में सेनानी का जैसे अर्थ होता है, राजस्थानी भाषा का शब्द है सेनानी, और हिंदी में इसका रूपांतरण करें तो वो होता है निशानी। तो ये बात हो गई रानी सहल कंवर के बारे में। चारुमती का जो विवाह होता है उसके बाद में ये जो किशनगढ़ की राजकुमारी है चारुमती, इसके साथ में रतन सिंह का विवाह हो जाता है। और ये सहल कंवर वाली बात है मैंने आपको बताई। अब औरंगजेब के एंटी थे पूरी तरीके से राज सिंह। तो एक और बात यहाँ पर आती है कि ये जो जोधपुर वाले शासक थे, जोधपुर वाले जो थे वो राठौड़ थे, और अपने जो ये मेवाड़ वाले थे ये सिसोदिया थे। इन सिसोदिया और राठौड़ वालों के बीच में पहले से तो कभी नहीं बनती थी, लेकिन जसवंत सिंह को जो है वो यहाँ पर शासनकारी जो जसवंत सिंह का था, तो जसवंत सिंह को यहाँ से अफगानिस्तान ट्रांसफर कर दिया जाता है। और जसवंत सिंह के एक पुत्र थे जिनका नाम था अजीत सिंह। तो ये जो मुगल थे, ये जसवंत सिंह का जो ये क्षेत्र था, यानी कि ये जो मारवाड़ रियासत थी, उस पर अपना अधिकार करना चाहते थे। तो जसवंत सिंह के अधिकार करने के लिए उन्होंने ये अजीत सिंह जो है उनको एक शासक के रूप में इन्होंने मान्यता नहीं दी थी। अब भाई जसवंत सिंह को शासन के रूप में मान्यता नहीं दी, और हम मारवाड़ रियासत जब पढ़ेंगे तो उनके बारे में डिटेल से बात करेंगे। जसवंत सिंह के एक जो है वो आपने दुर्गादास वाली कहानी पढ़ी होगी, तो दुर्गादास जो है वो जसवंत सिंह अजीत सिंह को लेकर इधर उधर घूम रहे थे, उनको कोई भी सहायता नहीं दे रहा था। तो राज सिंह ने इन्होंने कहा, राज सिंह ने इनकी जो हेल्प है वो की थी। और यहाँ पर एक जो गठबंधन है वो गठबंधन होता है अजीत सिंह को अजीत सिंह को शासन बनाना था ना, अजीत सिंह को शासक बनाना था। और ये जो एक गठबंधन होता है उस गठबंधन में जैसे इधर मारवाड़ के राठौड़ थे और दूसरी तरफ जो है वो मेवाड़ के सिसोदिया थे। मेवाड़ के सिसोदियों और राठौड़ों के साथ में जो एक गठबंधन होता है वो ये यहाँ पर राज सिंह के शासन कार्य में होता है, मेवाड़ सिसोदिया गठबंधन। ये हो गया मेवाड़ सिसोदिया गठबंधन। इसके बाद में इन्होंने अजीत सिंह को जो है वो यहाँ पर शासक भी बनाया था और औरंगजेब का खुले तौर पर इन्होंने विरोध किया था। इस प्रकार हमने महाराणा राज सिंह की जो है वो राजनीतिक उपलब्धियों के बारे में देखा कि हमने पहले तो इनकी राजनीतिक उपलब्धियों में यह देखा कि इन्होंने चित्तौड़गढ़ किले का पुनर्निर्माण करवाया, इन्होंने जजिया कर का विरोध किया, इन्होंने राजकुमारियों से विवाह करने की जो बात थी उसका खुले तौर पर औरंगजेब की नीति का विरोध किया। दूसरी तरफ इन्होंने ये चारुमती वाली बात हो गई और सलूम्बर वाले ये रानी सहल कंवर की बात हो गई और अजित, अजीत सिंह को शासक बनाने के लिए इन्होंने मुगल, मुगलों के विरोध में जो इन्होंने गठबंधन बनाया था वो गठबंधन, गठबंधन जो है वो राठौड़ सिसोदिया गठबंधन कहलाता है। और एक बार इन्होंने मौन रूप से समर्थन दिया था औरंगजेब का, ना कि खुले तौर पर समर्थन दिया था। उसके बाद में इन्होंने हर एक नीति का औरंगजेब की विरोध किया था। तो ये हो गई राजनीतिक उपलब्धियां। अब इन्होंने कुछ सांस्कृतिक उपलब्धियां भी थी, उन सांस्कृतिक उपलब्धियों के बारे में हम अगले वीडियो में देख लेंगे, क्योंकि अगर आज इतना ज़्यादा बताएंगे तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा और वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहिए ज़्यादा। और अभी हम यहाँ पर आज की क्लास को विराम देते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर किसी भी प्रकार का कोई प्रश्न हो और कोई भी प्रकार का अगर सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।